Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर। आज का करंट अफेयर है दोस्तों 6 मार्च 2022 का। इस वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाला हूं जो कि हर एग्ज़ाम में इसी क्वेश्चन को रिपीट किए जाते हैं, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, cgvyapam, cgpsc या फिर अभी जो पटवारी का एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ के कुल कितने जिलों में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोजेक्ट प्रोडक्ट योजना के तहत प्रोडक्ट ब्रांडिंग तैयार की है? ऑप्शन ए है 27, ऑप्शन बी है 24, ऑप्शन सी है 28 और ऑप्शन डी है 18। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 28। आइए दोस्तों पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोजेक्ट योजना, one district one focus product O D C O A F प्रदेश के 18 जिलों की उत्पादक के आधार पर ब्रांडिंग, प्रदेश में मिलने वाले उत्पादकों को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने प्रदेश के 28 जिलों में उसकी पहचान मुताबिक सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग करने के चिन्हित किए हैं। योजना को बढ़ाने के लिए 17 जिलों में चौवन से अधिक इंक्यूबेटर केंद्र खोलने की मंजूरी प्रदान की है। केंद्र मंत्रालय ने देश के सभी 728 जिलों में वहां होने वाले फसलों और कृषि के आधार पर इन जिलों का चयन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ के कितने गांवों में नशा मुक्त केंद्र भारत माता वाहिनी का गठन किया जाएगा? एक हज़ार छियालीस, चौदह सौ साठ, सोलह सौ साठ या फिर दो हज़ार। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर आ जाएगा चौदह सौ साठ। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, भारत माता वाहिनी नशा मुक्त केंद्र का संगठन छत्तीसगढ़ में चौदह सौ साठ गांवों में समाज कल्याण विभाग को इसके संचालन की जिम्मेदारी दी है। और नेक्स्ट है, पहले चरण में हर ब्लॉक में 2000 से ज़्यादा आबादी वाले 10-10 ग्राम पंचायतों का चयन किया गया है। पहले चौदह सौ साठ ग्राम पंचायतों में भारत माता वाहिनी का गठन किया गया था। नेक्स्ट है, भारत माता वाहिनी में हर गांव में आठ सदस्य होंगे। इसमें महिलाओं के साथ अधिकतम तीन पुरुष को भी शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय खेल प्राधिकरण में खेलो इंडिया स्कीम के तहत छत्तीसगढ़ में कितने खेलो इंडिया केंद्र स्थापना को मंजूरी दी गई है? ऑप्शन ए है छः, ऑप्शन बी है नौ, ऑप्शन सी है सात और ऑप्शन डी है पाँच। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा सात आ जाएगा। भारतीय खेल प्राधिकरण ने छत्तीसगढ़ में खेलो इंडिया स्कीम के तहत सात खेलो इंडिया केंद्रों की स्थापना को मंजूरी दी है। ये सात केंद्र अलग अलग जिलों में एक एक खेल के लिए खोले जाएंगे। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा आचार्य और हॉकी के लिए दो दो केंद्र, वॉलीबॉल, मलबख्न और फुटबॉल के लिए एक एक केंद्र की मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आयोजन कहां किया जा रहा है? ऑप्शन ए है थाईलैंड, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी है भारत और ऑप्शन डी है न्यूजीलैंड। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, न्यूजीलैंड आ जाएगा। आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 आयोजन न्यूजीलैंड में 4 मार्च 2022 से शुरू होगा। यह 4 मार्च से 3 अप्रैल 2022 तक न्यूजीलैंड में आयोजन होने वाले आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप का बारहवां संस्करण है। कुल अट्ठारह कुल आठ टीमें भाग ले रही है। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, दक्षिण अफ्रीका, भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान और वेस्टइंडीज शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हाल ही में क्रिकेट के महान स्पिनर शेन वार्न का निधन हो गया, वह किस देश से संबंधित है? ऑप्शन ए है न्यूजीलैंड, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी है दक्षिण अफ्रीका और ऑप्शन डी है वेस्टइंडीज। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के महान स्पिनर शेन वॉर्न का बावन वर्षीय की आयु में निधन हो गया। शेन वॉर्न वाले पहले महान क्रिकेटरों में एक है ने 145 टेस्ट में 708 विकेट लिए हैं। ऑस्ट्रेलिया का अब तक का सबसे महान कप्तान माना गया है। 2013 में उन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय विविध सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली द्वारा नेशनल लोक अदालत का आयोजन कब किया गया था? 10 मार्च, 1 अप्रैल, 15 मार्च, 12 मार्च। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, 12 मार्च आ जाएगा। कब आ जाएगा? 12 मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों।
छत्तीसगढ़ शासन ने स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा प्रदेश को किस वर्ष टीबी क्षय मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है? ऑप्शन है 2026, 2023, 2025 या फिर 2030। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका सही आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राज्य में एडवेंचर टूरिज्म को बढ़ावा देने की कोशिश में सरकार लगी है, कितने बड़े बांधों में जल पर्यटन जल शुरुआत होगा? पाँच, छः, सात, आठ। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर आ जाएगा छः। छह बड़े बांधों में जल पर्यटन जल शुरू होगा। छत्तीसगढ़ के प्रमुख सिंचाई बांधों में जल पर्यटन को बढ़ावा देने व्यापक कार्य योजना बन रही है। इन बड़े बांधों की योजना तैयार करेगी। पहला है माणसी धमतरी, दूसरा है घोंघा जलाशय बिलासपुर, तीसरा है संजय गांधी जलाशय खूंटा रतनपुर और चौथा है सरोदा बांध कबीरधाम और तीसरा है कोडार जलाशय रायपुर और छठवां है मलेनिया जलाशय जो कि है कोरिया पेंड्रा मारवाही में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। राज्य स्तरीय जनजातीय नृत्य महोत्सव और जनजातीय कला एवं चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन रायपुर में कब से कब तक होगा? 10 से 13 अप्रैल, 10 से ग्यारह से 13 अप्रैल, 13 से 13 अप्रैल और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हमारा आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर आ जाएगा 11 से 13 अप्रैल। आदिवासियों के संस्करण विकास एवं संवर्धन के लिए राजधानी रायपुर में तीन वर्षीय अखिल भारतीय जनजाति साहित्य समारोह, राज्य स्तरीय जनजाति नृत्य समारोह एवं राज्य स्तरीय जनजाति कला एवं चित्रकार प्रतियोगिता का आयोजन किया जाना है। सेकंड पॉइंट है, यह आयोजन राजधानी रायपुर में 11 से 13 अप्रैल तक किया जाएगा। कब से किया जाएगा? 11 से 13 अप्रैल तक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। कुष्ठ रोग संक्रमण में छत्तीसगढ़ का कौन सा शहर अव्वल है? तो कौन सा शहर अव्वल है दोस्तों? जगदलपुर। विभागीय अधिकारियों के अनुसार पिछले दिनों चलाए गए अभियान से अधिक मरीज जगदलपुर शहर क्षेत्र में उनचास, बस्तर ब्लॉक में पैंतीस, वड़ांगर ब्लॉक में तैंतीस और नागपुर ग्रामीण क्षेत्रों में चौबीस कुष्ठ के रोग मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों।
छत्तीसगढ़ सरकार का बजट कब पेश होगा? 9 मार्च को, 7 मार्च को, 9 मार्च को, 7 मार्च को। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, 9 मार्च। बजट सत्र की शुरुआत 7 मार्च से होगी। प्रथम दिन 11 बजे राज्यपाल का अभिभाषण होगा। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत है। 5 जिलों राज्यों के चुनाव में विधायकों की व्यवस्था को देखते हुए यह सत्र छोटा रखा गया है। डॉक्टर महंत ने बताया कि बजट सत्र 7 से 25 मार्च तक चलेगा। कुल 18 बैठकें होगी। कुल कितने बैठकों होगी? 13 बैठकें होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। छत्तीसगढ़ दुर्ग जिले में कितने वर्ष तक की बालिकाओं का सुकन्या समृद्धि योजना के तहत खाता खोला जा रहा है? 10 वर्ष, 11 वर्ष, 14 वर्ष, 15 वर्ष। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 10 वर्ष। इस अभियान के तहत 8 फरवरी से 8 मार्च 2022 तक विशेष अभियान चलाकर 10 वर्ष के कम उम्र की समस्त पात्र बालिकाओं का निकट से डाक डाकघरों से खाता खोला जा रहा है। उल्लेखनीय है कि सुकन्या समृद्धि योजना के तहत 10 वर्ष से कम उम्र की बालिकाओं का खाता 250 रुपये से खोला जा सकता है। कब खोला जाएगा? 10 वर्ष के बच्चों के लिए खोला जा रहा है। तो आप लोग क्वेश्चन को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के दीर्घायु वार्ड योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ के कितने जिले अस्पतालों में डे केयर कीमोथेरेपी सुविधा संचालित की जा रही है? 15 जिला, 16 जिला, 17 जिला और 20 जिला। तो करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 17 जिला अस्पताल। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के दीर्घायु वार्ड योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ के 17 अस्पतालों में डे केयर कीमोथेरेपी सुविधा संचालित की जा रही है। इसके प्रदेश के नक्सल प्रभावी क्षेत्र और आदिवासी अंचलों के कैंसर मरीजों को भी यह जरूरी सुविधा मिल रही है। प्रदेश के सभी जिलों अस्पतालों में चरणबद्ध रूप से कीमोथेरेपी की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। बड़े ढेर वर्षों में कीमोथेरेपी सुविधा वाले 17 जिलों अस्पतालों में चार हजार पाँच सौ अंठानवे व्यक्तियों में कैंसर की जांच की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर रायपुर में कब से कब तक राज्य स्तर महिला मंडई का आयोजन किया गया है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? 5 मार्च से 8 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा राजधानी रायपुर के शंकर नगर स्थित टीबीआई ग्राउंड से ग्राउंड में 5 से 8 मार्च तक 3 दिवसीय राष्ट्रीय महिला मंडई का आयोजन किया जा रहा है। सेकंड पॉइंट है, मंडई का उद्घाटन महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती अनिला भेड़िया द्वारा 5 मार्च को शाम 6 बजे किया जाएगा। मंडई में राज्य की महिला एवं स्व सहायता समूह द्वारा तैयार उत्पादकों की प्रदर्शनी लगाकर बिक्री की जाएगी। टीबीआई ग्राउंड में 7 मार्च को राज्य स्तरीय महिला सम्मेलन का आयोजन होगा। 8 मार्च को टीबीआई ग्राउंड से सुबह महिलाओं की साइकिल रैली निकली जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर छत्तीसगढ़ के किन्हीं उत्कृष्ट कार्य के लिए दिल्ली के विज्ञान भवन में आत्मनिर्भर संगठन पुरस्कार से नवाजा जाएगा? ऑप्शन ए है आस्था संकुल संगठन को, दूसरा है गायत्री परिवार को, तीसरा है महिला किसानों को और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर आ जाएगा, आस्था संकुल संगठन। 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर आस्था संकुल संगठन को उत्कृष्ट कार्य के लिए दिल्ली के विज्ञान भवन में आत्मनिर्भर संगठन पुरस्कार से नवाजा जाएगा। ग्राम सोनेसरार की आस्था संगठन संकुल संगठन को सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। प्रदेश के कितने दिव्यांगजन को सैंतीस चालीस लाख रुपए की सहायता राशि दी गई है? ऑप्शन ए है 100, ऑप्शन बी है 120, ऑप्शन सी है 122 और ऑप्शन डी है 130। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 122। प्रदेश के 122 दिव्यांग को सैंतीस चालीस चवालीस लाख रुपए की सहायता प्रदान की गई है। सेकंड पॉइंट है, राज्य स्तरीय समारोह में समाज कल्याण मंत्री ने सामान्य सम्मान किया। शासन के खर्च पर नेत्रहीन पर थललीन कुमारी ईश्वरी दुबई जाएगी। राजधानी रायपुर में आयोजित राज्य स्तर सम्मान समारोह में समाज कल्याण मंत्री श्रीमती अनिल भेड़िया ने सम्मानित किया।
पैरा एथलीट में राष्ट्रीय स्तर पर स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली महासमुंद जिले की नेत्रहीन बालिका कुमारी ईश्वरी निषाद के खेलने के लिए दुबई जाने का खर्चा विभाग द्वारा वाहन ने घोषित की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। कल का हमारा क्विज था, देश का पहला राज्य कौन है जिसने भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के साथ तकनीकी हस्तांतरण के लिए अनुबंध किया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन छत्तीसगढ़। सही आंसर इसका क्या है? छत्तीसगढ़। कल का हमारा क्विज था दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन है, राज्य में कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए कितने महत्वपूर्ण एम ओ यू हुए? तो कितने एम ओ आर हुए? दो। आंसर में क्या आ जाएगा दोस्तों? दो। आज का हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को निकलने के लिए भारत सरकार ने हाल ही में कौन से मिशन की शुरुआत की है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है दोस्तों। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि इसका सही आंसर क्या होगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों को। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए।